गुल बॉर्निंग बच्चो मैं आपको आज क्लास व्यक में जैसे हिंदी पढ़ाने जा रहे हूं कल मैंने आपको सब्तावा दिनों के नाम लिखने के लिए और याद करने के लिए दिया था ठीक है इसको मैं एक बार फिर रिपीट करना चाहती हूं फ़र्ष्ट क्या होगे है रवी बार शोम बार मंगल बार बूद बार गुरू बार या क्या है शुक्रो बार और सनी बार तो शत्ता में कितने दिन होते हैं साथ दिन कई दिन इन शार दिन कॉन कॉन जोते हैं बच्चो रवीवार शोमबार मंगलवार बूधवार गुरुवार शुक्रवार और शनीवार ठिक है हम आपको यहाँ पर कुछ क्लासवर्क दे रहे हैं बनाने के लिए उसको आपको भी बनाना है ठिक है दस फलों के नाम लिखे, दस फल का नाम लिखना है, वो तो आप लिख लीजिएगा, पिछले भी चेप्टर में इमने बताया था, फिर भी आज यहाँ पर मैं फिर से दोराना चाहते हूँ, फर्ष क्या हो गया, आम, अनार, अंगूर, शेव, नासपाती, अम्रूद, यह क्य रिफा, तरवूज, नारियल और शंत्रा, यह सब क्या का जी का नाम है, फलो के नाम है, ठीक है, अब हम आपको कुछ होमबर्ग दे रहे हैं बनाने के लिए, उसको आपको घर से कंप्लीट करके लाना है, ठीक है, होमबर्ग, एकी मात्रा, चेप्टर शेबन हैं, आपने सि चेप्टर से कुछ बनाने के लिए दे रहे हैं, एक की मात्रा वाले दर्शब्द बोलकर लिखे, केला, मेला, से, मेज, बेशन, लाल्टेन, पेड, मेड, मेवा, सेव करेगा, यहां पेसे सब्द इसको आपको तीन-तीन बार अपने कॉप्य में लिखना है, ठीक है, क्या हो सेर, मेज, बेशन, लाल्टेन, पेड, मेड, मेवा, सेब और करेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है